Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली हैं ये Punjab state AIDS control society में निकली हुई है। यहाँ पे लिखे कि जो भी आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है, जो भी इसका प्रिस्क्राइब परफॉर्म है वो आपने फिल करके वही सेंड करना होगा। नीचे यहाँ पे इन्होंने वैकेंसीज बता रखी हैं। ये under national AIDS control programme in various मतलब यूनिट्स में रहेंगी जो Punjab state AIDS control society की रहेंगी। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है आपकी जो वैकेंसीज रहेंगी वो Punjab state AIDS control society के अंडर जो नम, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज है उधर रहेगी। और ये जो वैकेंसीज प्योरली जो है कॉन्टैक्ट बेसिस पे यहाँ पे इन्होंने क्लैरिफाई किया हुआ है। यहाँ पे उन्होंने पूरी की पूरी डिटेल्स दे रखी है कि आपकी पोस्ट का क्या नाम है, आगे उसमें कितनी वैकेंसीज है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या चाहिए होगा एंड उसमें आपको जो सैलरी है वो क्या दी जाएगी। फर्स्ट इन्हें दे रखी है मेडिकल ऑफिसर की टोटल जो है सेवन वैकेंसीज है। इसके लिए इन्होंने जो एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन मांगी है लिखी है कि एटलीस्ट एमबीबीएस की होनी चाहिए कैंडिडेट ने जो भी इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं किसी भी रिकॉग्नाइज मेडिकल कॉलेज से, और उन्हें जो मंथली पे किया जाएगा फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ होगा, पचास हज़ार रुपया पर महीना के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट इन्हें दे रखी है मेडिकल लैब टेक्नीशियन की टोटल दे रखी है बारह वैकेंसीज हैं। यहाँ पे बता रखी है तीन जो पोस्ट रहेगी उनकी ब्लड बैंक में रहेगी और जो सिक्स पोस्ट रहेगी उनकी इन आईसीटीसी में आएगी। देन यहाँ पे बता रखा है फॉर आईसीटीसी के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होगी उनकी। लिखा है कि अगर उन्होंने अपनी जो डिग्री बीएससी है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में की हुई है और प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो इस तरह के कैंडिडेट को फर्स्ट प्रेफरेंसेस दी जाएगी। अगर किसी कैंडिडेट ने अपनी जो बीएससी है वो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में की हुई है प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है रेलिवेंट फील्ड में यानी कि आईसीटीसी में, तो उन्हें जो है प्रेफरेंसेस दी जाएगी। सेकंड प्रेफरेंसेस बता रखी है उन्हें अगर किसी कैंडिडेट ने थ्री ईयर्स का डिप्लोमा किया हुआ है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है सेम वही रेलिवेंट फील्ड में यानी आईसीटीसी में, तो उन्हें जो है सेकंड प्रेफरेंसेस दी जाएगी। देन नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है फॉर ब्लड बैंक कैंडिडेट के लिए अगर कोई कैंडिडेट जो है वो ब्लड ब्लड बैंक कैटेगरी में अप्लाई कर रहा है तो उसको दे रखा है फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी। अगर उन्होंने अपना डिप्लोमा जो है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में किया हुआ है या फिर ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन में या फिर ब्लड बैंक टेक्नोलॉजी में आफ्टर प्लस टू के बाद, यानी अगर उन्होंने प्लस टू के बाद अपना डिप्लोमा किया हुआ है डीएमएलटी में तो और प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है टेस्टिंग ऑफ ब्लड या फिर उसके कंपोनेंट्स वगैरह को इन लाइसेंस ब्लड सेंटर में, तो उन्हें दी जाएगी। सेकंड इन्होंने दे रखी है कैंडिडेट को अगर उन्होंने डिग्री जो है अपनी मेडिकल लेबोरेटरी में की रख, कर रखी है या फिर ब्लड बैंक टेक्नोलॉजी में कर रखी है प्लस उनके पास सिक्स ईयर्स का सिक्स मंथ का सॉरी एक्सपीरियंस है इस रेलिवेंट फील्ड में जो इन्होंने यहाँ पे बता रखा है ब्लड टेस्टिंग में, तो उन्हें सेकंड प्रेफरेंस दी जा सकती है। थर्ड दे रखे है अगर उन्होंने अपनी बीएससी जो है हेमाटोलॉजी में या फिर उन्होंने जो है ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन विद आपके पास जो है सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस है ब्लड टेस्टिंग में, तो आपको थर्ड थर्ड यहाँ पे दे रखा है। ये इन्होंने दे रखी है अगर आपने ये क्वालिफिकेशन कर रखी है तो।
फोर दे रखा है एमएससी कर रखी है आपने ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन में, प्लस आपके पास सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस है ब्लड टेस्टिंग में या फिर उसके कंपोनेंट में किसी भी लाइसेंस ब्लड सेंटर में, तो आपको यहाँ पे जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने टोटल फोर बता रखी है प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। पर मंथ आपको जो पे किया जाएगा थर्टी थर्टीन थाउजेंड पर मंथ रहेगा, तेरह हज़ार रुपया पर महीने के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट में दे रखी है फार्मेस्टिक की टोटल जो है फोर वैकेंसीज है, फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी। अगर किसी कैंडिडेट ने अपनी जो डिग्री है फार्मेसी में की हुई है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से, तो उसे फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी। अगर किसी कैंडिडेट ने अपना सेकंड प्रेफरेंस दी जाएगी, अगर किसी कैंडिडेट ने अपना जो डिप्लोमा है फार्मेसी में किया हुआ है प्लस उनके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन में, तो उसे जो है सेकंड प्रेफरेंस दी जाएगी। और यहाँ पे उन्होंने स्पेशल बोल रखा है जो कैंडिडेट है जो भी इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं वो स्टेट फार्मेसी काउंसिल में जो उनका नेम वगैरह है वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। यहाँ पे जो उनको मंथली पे किया जाएगा तेरह हज़ार पर मंथ है। नेक्स्ट ने दे रखी है काउंसलर की टोटल जो है टेन वैकेंसीज है। यहाँ पे भी उन्होंने दे रखी है कि फर्स्ट प्रेफरेंसेस उन कैंडिडेट को दी जाएगी जिन्होंने अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री या फिर डिप्लोमा किया हुआ है साइकोलॉजी में, सोशल वर्क में या फिर सोशियोलॉजी में या फिर एंथ्रोपोलॉजी में या ह्यूमन डेवलपमेंट में या नर्सिंग में, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से, प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है आफ्टर जो भी इन्होंने यहाँ पे क्वालिफिकेशन बता रखी है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या फिर अपने डिप्लोमा के बाद। तो यहाँ पे फर्स्ट प्रेफरेंसेस इन कैंडिडेट को दी जाएगी। सेकंड प्रेफरेंसेस उन्हें दी जाएगी जिन्होंने अपनी जो ग्रेजुएट डिग्री है अपनी साइकोलॉजी में या फिर सोशल वर्क में या सोशियोलॉजी में या एंथ्रोपोलॉजी में या ह्यूमन डेवलपमेंट में या फिर नर्सिंग में कर रखी है किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से, और प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है आफ्टर ग्रेजुएशन, तो सेकंड प्रेफरेंसेस इन कैंडिडेट को दी जाएगी। इसके लिए यहाँ पे लिखे है कि उन्होंने जो क्वालिफाइड है people living with H I V, मतलब यहाँ पे उन्होंने अपना क्वालिफाइड एंड कॉम्पिटेंट किया होना चाहिए पी एल एच आई वी, और इसमें जो मंथली पे किया जाएगा थर्टीन थाउजेंड है, तेरह हज़ार दी जाएगी। देन यहाँ पे लिखा है कि I have mention qualification, तो इन कैंडिडेट को फर्स्ट प्रेफरेंस दी जाएगी काउंसलर की पोस्ट के लिए। सेकंड नेक्स्ट दे रखी है स्टाफ ने टोटल जो है नाइन वैकेंसीज है, फर्स्ट प्रेफरेंसेस दी जाएगी अगर किसी कैंडिडेट ने डिग्री कर रखी है नर्सिंग में, यानी बीएससी नर्सिंग कर रखी है from recognise Punjab state institute से विद प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है। इसके अलावा जो कैंडिडेट है इसके लिए अप्लाई कर रहा है वो नर्सिंग काउंसिल punjab के साथ रजिस्टर्ड है। सेकंड दी जाएगी अगर किसी कैंडिडेट ने अपनी जीएनएम यानी कि मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है जीएनएम होनी चाहिए, वो भी आपके किसी रिकॉग्नाइज Punjab स्टेट इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए, प्लस आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ पे भी लिखा है कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहा है वो नर्सिंग काउंसिल punjab में जो है रजिस्टर्ड होना चाहिए। तेरह हज़ार पर मंथ आपको पे किया जाएगा। नेक्स्ट दे रखिए डाटा मैनेजर के टोटल जो है सिक्स वैकेंसीज है। यहाँ पे दे रखे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहा है वो ग्रेजुएट होना चाहिए और प्रेफरेंस दी जाएगी अगर उन्होंने अपनी कॉमर्स या फिर उनका जो अकाउंट का बैकग्राउंड रहा हो, यानी अपनी उन्होंने ग्रेजुएशन इसमें की हुई है, प्लस उनके प्लस इसके साथ साथ जो डिप्लोमा आना चाहिए यानी DCA diploma in computer application में किसी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से होना चाहिए या फिर ओ लेवल कोर्स किया होना चाहिए आपने।
तेरह हज़ार पर मंथ आपको पे किया जाएगा। नेक्स्ट दे रखी है डिस्ट्रिक्ट असिस्टेंट, यहाँ पे दे रखी है एम एंड ई, यहाँ पे लुधियाना में रहेगी। वन वैकेंसीज है। ग्रेजुएशन आपकी जो है विद आपकी ग्रेजुएशन की होनी चाहिए, प्लस आपको जो है कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। एक्सपीरियंस इन्हें मांगे कि टू इयर्स का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए डाटा हैंडल करने का। इसके अलावा कैंडिडेट जो है अपनी इंग्लिश उन्हें अच्छी से रीड एंड लिख मतलब लिखनी और पढ़नी आती होनी चाहिए, और जो भी लोकल लैंग्वेज है लुधियाना की वो आनी चाहिए। प्रेफरेंस दी जाएगी अगर किसी कैंडिडेट के पास नेशनल AIDS कंट्रोल प्रोग्राम में मतलब वर्क करने के एक्सपीरियंस है, उन कैंडिडेट को प्रेफरेंस दी जाएगी। बारह हज़ार सात सौ रुपये आपको पर मंथ पे किया जाएगा। यहाँ पे लिखे कि जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है अगर वो इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करते हैं, जैसे कि इन्होंने क्वालिफिकेशन मेंशन कर रखी है पोस्ट के अकॉर्डिंग, तो वो अपना एप्लीकेशन पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस से पहले पहले सबमिट कर सकते हैं। Office of Punjab State AIDS Control Society, press building, fourth floor, sector thirty eight B, Chandigarh में। जो भी इसका प्रिस्क्राइब परफॉर्मेट है उसके साथ साथ जो भी आपके टेस्टिमोनियल डॉक्यूमेंट रहेंगे उनकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी प्लस आपने two passport size photograph send करनी है। लास्ट डेट जो रहेगी पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस है। अगर आपका एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट के बाद आता है तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज बता रखी है, टेंटेटिव है, ये घट भी सकती है बढ़ भी सकती है। जो भी डिसीजन रहेगा Punjab State AIDS Control Society करेगा। मैक्सिमम एज दे रखी है मेडिकल ऑफिसर के लिए, जो यहाँ पे इन्होंने पहले दे रखा था मेडिकल ऑफिसर के लिए जो मैक्सिमम एज दे रखी है यहाँ पे फॉर सिक्सटी फाइव ईयर्स तक, फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स तक है। बाकी जो अदर पोस्ट है यानी उसके अलावा जितनी पोस्ट है उनके लिए जो मैक्सिमम एज दे रखी है वो सिक्सटी ईयर्स तक की रहेगी। और ये जो इन्होंने बता रखी है वैकेंसीज वन ईयर के लिए है, कॉन्ट्रैक्टल एंड टेम्परेरी है। बाकी इसे जो भी कैंडिडेट की परफॉर्मेंस या फिर वर्क की रिक्वायरमेंट रहेगी उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे इसे एक्सटेंड किया जा सकता है। अगर आपने अपना एप्लीकेशन इनकम्प्लीट है तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जो रिजर्वेशन दे रखी है पॉलिसी की है वो पंजाब गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग रहेगी ऊपर पोस्ट के लिए। कैंडिडेट एप्लीकेशन सेंड थ्रू, आपने जो अपना एप्लीकेशन है ईमेल के थ्रू नहीं भेजना, जैसे इन्होंने बता रखा है ऑफलाइन मोड से ही भेजना है। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट रहेंगे, जो भी नहीं लगेगा कि एलिजिबल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। जब भी उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएगा उन्हें अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो भी उन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड किए होंगे वो लेके आने होंगे। और उनका जो है यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि मतलब यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट को छोड़कर बाकी जो भी क्या यहाँ पे दे रखी है उनके लिए एक कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट रहेगा, जिसमें इंग्लिश आपकी जो इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड है थर्टी वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और आपके कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट है जो फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके जो है उसमें आने चाहिए। आपके क्वालिफाइंग क्राइटेरिया रहेगा। सभी पोस्ट के लिए बता रखे जो भी एलिजिबल कैंडिडेट रहेंगे, जस्ट इसमें मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट को छोड़कर। देन लिखा है कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उन्होंने मैट्रिक स्टैंडर्ड तक पंजाबी की होनी चाहिए। अगर कैंडिडेट ने पास नहीं किया तो उन्हें एक अंडरटेकिंग फॉर्म भरना होगा कि वो पंजाबी को सब्जेक्ट है वो विद इन मतलब सिक्स मंथ के सिक्स जब भी उनकी ज्वाइनिंग होगी उसके सिक्स मंथ के अंदर अंदर जो है इसे अपना पास कर लेगा। देन यहाँ पे वही बता रखे हैं कि डिग्री जो आपकी मेडिकल लैब के अगर आप पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं मेडिकल लैब टेक्नीशियन के लिए तो आपकी जो डिग्री या किसी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से जो किसी स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो और कैंडिडेट ने तभी अप्लाई करना है जो इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करता हो। अगर किसी भी स्टेज पर उन्हें लगेगा कि कैंडिडेट इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट नहीं करता तो उसका कैंडिडेचर कैंसिल किया जा सकता है।
कैंडिडेट को कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा जब भी उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आएगा। punjab यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि project director Punjab state AIDS control society के पास राइट है, अगर वो चाहे तो उस पूरे रिक्वायरमेंट प्रोसेस को चेंज भी कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं एंड ऑल्टर भी कर सकते हैं किसी भी स्टेज पे। तो यहाँ पे इन्होंने बता रखी है डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज की, यहाँ इन्होंने इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रखे हैं। यहाँ पे भी इन्होंने ये बता रखे हैं कि फर्स्ट प्रेफरेंसेस किन कैंडिडेट को दी जा सकती है। यहाँ इनकी सैलरी बता रखी है। लास्ट डेट जो रहेगी पाँच अगस्त 2022 है। ऑफलाइन मोड से आपने अप्लाई करना है। यहाँ पे इसका जो पूरा का पूरा एड्रेस दिया हुआ है आपको, ये इसका पूरा का पूरा एड्रेस रहेगा। ऑफिस ऑफ, आपने इस एड्रेस पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है सेंड कर देना है। तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। यहाँ पे जैसे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये शो हो रही है, तो यहाँ पे आपने इसके एडवर्टीजमेंट वाले पोर्शन में जाना है। यहाँ पे आपका ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि advertisement for the various field post of Punjab state AIDS control society, यहाँ से आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। तो आपने ये यहाँ से इसका पूरा का पूरा देख लेना है कि ये पूरा का पूरा notification मिल जाएगा। और इसके एंड में यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे आपको जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आपको कैसे फिल करना है।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।